सब्सक्राइब करे टीम पार्डी स्टार चैनल को और प्रेस करे इस बैल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो गाईज टीम पार्डी स्टार यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम आपको एक नया एंप्लिफायर जो की डीजे मेकर कंपणी ने लांच करा है और इस एंप्लिफायर के बारे में आपको पूरी इंफॉर्मेशन देने वाले है वो भी प्रॉपर रिव्यू प्लस टेस्टिंग प्लस प्राइज तीनों चीज आपको इस वीडियो में कवर करने वाले है और एंप्लिफायर को पूरा आपको खोल के भी दिखाएंगे और कौन-कौन से पार्ट इसके अंदर फिट किये गए है वो भी आपको एक बार दिखाने वाले है तो वीडियो को पूरी देखे वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है और चैनल को सब्सक्राइब और नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कौमेंट करें और बताएं आपको वीडियो कौन सी चाहिए तो हम उस पर जल से जल बीडियो बनाते है तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हो है कि अब दोस्तों मैं डीजे मेकर आउडियो से गौर आजयन जैसे कि आप लोग हमारी कंपनी के वारे में जानते ही है और यूट्योब पे आप हमारी वीडियो देखते ही रहते हैं मैं फिर भी आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपनी शॉप का एड्रेस बता देता हूं हमारी शॉप है ओल लाजपत्राय मार्किट में शॉप नंबर 572 शॉप नंबर है जो कि लाल के बिल्कुल सामने हमारी शॉप में अधियर दिल्ली में आप आए आप पुरानी सेंदेने दिल्ली उत्रें चाक्निन है सीधर लाल के लिए समय हमारी शॉप है लिए घॉघमेकरट नाम से तो यह वीडियो जो मैं आ दो आज बनाई है यह वीडियो मैंने siper को ना बनाकर एक एंपलिफायर के है जो कि 1600 वोट का एक एंप्लिफायर है जो कि आपके दो टॉप बहुत अच्छे तरह किसे चलाएगा जो कि मेर्ट बेस ट्रेबल में आता है और उसमें कूलिंग टेक्नोलोजी दी है प्लस बीस मॉस्विट दिये हैं कंपनी ने दो ट्रांस्वार्मर दिये हैं जो कि टो टो यह क factorial का आप अुवर्वियोंगा सकते हैं यह इसके कि लो फ्रेक्वेंसी मिड रिकॵेंसी और हाइफ एक फ्रिक्वेंसी क donne 3 कैसे आऊपसे यह मास्टर कंड्रोल यह प्रिक रहां से अब इसकी बेस कंड्रोल कर सकते हैं Grill से आप इसकी आवाज कंड्रोलव हर सकते हैं जो क हमारी आवाज मतलब की जो जो बोल होते हैं गाने के जो बोल होते हैं वो इससे कंट्रोल किया जाते हैं हाई मतलब की प्रिवल होता है जो की जनकार जिसे हम हिंदी में लेंग्विज में जनकार बोलते हैं वो इससे कंट्रोल किया जाता है और यह मास्टर कंट्रोल जिससे हम आवाज को कंट्रोल करते हैं कि हमें आवाज कितनी चाहिए और कितने अच्छे लेवल पर चाहिए आवाज कि इससे कंट्रोल किया जाता है उसके बाद company ने दो पटन्स दिया है जिसमें speaker box और driver unit का एक system दिया गया है जिसमें आप speaker box में चलाएंगे तो आप इससे speaker चला सकते हैं जैसे कि हमारे मैं आपको इसमें टेस्टिंग के दोरान दिखाऊंगा इसका वर्क की यह कैसे करती है और driver unit पर आप करेंगे तो इसकी बेस बंद हो जाएगी और driver unit आप इसमें चला सकते हैं कंपनी ने एक equalizer in out का option भी दिया है जिसमें equalizer in करने पर यह आपके mid triple base के जो knobs दे गए हैं यह आपके fully work करेंगे और equalizer आप out कर देंगे अगर तो यह आपके knobs work करना बंद कर देंगे आप direct mixer से input देके और master control के जरीए आप इससे चला सकते हैं आप इसे amplifier को use कर सकते हैं सोला एंपियर का on off को button दिया गया है बहुत ही अच्छी company का जो कि एक like a mcb काम करता है dancing lights दीवी है जो कि clip mode तक आपका प्लस 50 db तक आपका पूरा show करती है जो कि इसमें show करती है कि आपकी आवाज कितने db तक जा रही है कंपनी ने इसमें options दिये हैं जैसे कि power अगर हम set को on करते हैं तो यह power और फोल्ट की light on होती है और amp जो properly on होने के बाद फोल्ट की light बंद होकर amp on हो जाता है अगर कोई आपका set जैसे चलते हुए कोई fault आजाता है आपके amplifier में तो यह fault की light आपकी blink हो जाएगी जिससे आपको यह पता लग जाएगा कि इस amplifier में fault हो चुका है उसके बाद company ने ओर लोड का एक साइन दिया गया है जिसमें कभी आपका set overload हो जाता है जैसे कि ज्यादा हीट ज्यादा हीट होने से या ज्यादा लोड डालने से अगर overload हो जाता है तो यह जो light है वह यह शो करती है कि यह set overload पर जा चुका है कम्पनी ने branding दी है DJ maker audio DJ 1600 M जो number दिया गया है यह आपको आप देख सकते हैं यह company का है और company ने जो branding दी है कि वह बहुत ही शांदार तरीके से अपनी ब्रेंडिंग दी है अब आते हैं हम इसके बैक पैनल पर तो बारी है इसके बैक पैनल की सबसे पहले फर्स्ट जो कि हमारे जो DJ वाले भाही सब मांगते हैं कि एक बढ़िया एंप्लिफायर में सबसे ज्यादा requirement रहती है उसकी cooling fan की कंपनी ने कूलिंग दिया है जो की sensor का है रेक्समोरल कंपनी का है sensor का fan होने से जितनी मशीन यह आपकी हीट होगी जितना आपका एंपलिफायर वक करेगा उस हिसाब से यह fan वर्क करेगा यह sensor इसमें फैनल में लगा हुआ है यह sensor के दोरा काम करता है उसके बाद जो company ने लगा कर आप यहां से चालू कर सकते हैं equalizer in करकर या फिर आप यहां से mixer का वायर लगाकर equalizer out करके आप mixer से play कर सकते हैं कमणी ने इसमें common two ohms, four ohms और eight ohms का options दिये हैं जैसे कि आपको अगर एक speaker बजाना है जो की आठ होम पर वर्क करता है तो आप common और आठ में वायर लगाए अगर आप दो वही आठ होम के दो speaker वर्क करते हैं जैसे कि हमारा एक top होता है वो चार ohms का होता है तो हम common और four ohms में उसका वायर लगाएंगे और अगर हमारा अगर हम इसमें दो टॉप लगा रहे हैं मतलब कि चार speaker जो हमारे 15 इंची के होते हैं आठ होम पर जो वर्क करते हैं वो चार स्पिकर अगर हम लगा रहे हैं तो उनका मिलाकर जो ohms होता है वो two ohms होता है तो वह हमारा common और दो पर लगेगा यह यह एंप्लिफायर स्टेबल कंडिशन में चलता है two ohms four ohms और eight ohms पर साथ ही कंपनी ने इसमें ड्राइवर यूनिट का भी पॉइंट दिया है जिसमें आप ड्राइवर यूनिट इससे प्ले कर सकते हैं common 70 वोल्ट और 100 वोल्ट आप जैसे कि आप मैं एक सपो जो डीजे मेकर कंपनी का एंप्लिफायर है आपका 30 से 35 ड्राइवर यूनिट जो की यूनिट होती है वह आपकी चल सकती है और आप कम से कम इस पर 2000 वोल्ट तक का लोड डाल सकते हैं common और दो पर 1200 वोट पर स्टेबल है यह चार हों के लिए और 1200 वोट बेसटेबल है ऑफों के लिए आपको मैंने इसके पैनल के बारे में बताया गया है अब इसके बाद आता है मेनलीड बहुत ही पावर फुल मेंलीड दी गई है अब देख सकते हैं सोला एंप यूशियाग प्राइव उड़ जाता है वो कंपने ने अंदर ना देखे वो भार दिया है जिससे आप लोग फ्यूज चेंज करकर आप इजली इसे सई कर सकते हैं उसके बाद जो मैंने आपको अभी थोड़े दिर पहले एक उवर्लोड का साइन दिखाया था फ्रॉंट में जो की ओवर्लोड की लाइट है अगर बाई चांस ओवर्लोड आपका सेट हो जाता है और उसकी लाइट ओन हो जाती है तो आप यह देखेगा कि आपका यह बाहर आ करिए और इस बटन को प्रेस कर दीजिए आपका जो एंप है वह वापिस उसी कंडिशन में आ जाएगा जो पहले था रिसेट हो जाएगा यह पूरा एंप्लिफायर जो की आपने लोड डाला एक्स्ट्रा लोड डाला वह आप हटा लीजिए और उसके बाद रिसेट का दह वाचे değer और उसे अलग है जिससे आप इसे एजिली फ्लाइट रहों में भी लगा सकते हैं बेसिकली जो फुष्ड्रा एंडल होते हैं उसे हम निकालते हैं जब कि वह मत लोग कहते हैं लूज कहते हैं कि हमें प्लाइट केसमें चाहिए भीया तो उस इसवाभी को धिया में रखके कंपनी ने जो हैंडल लगाए हैं वह इसली आपके जो हमारी नॉर्मल पेटी होती है 3U जिसे हम कहते हैं 3U वाली फ्लाइट केस में इसली आपका लग सकता है यह अब बारी आती है इसके इस सेट को ओपन करने की तो मैं इस सेट को ओपन करके आपको दिखाऊंगा और इस सेट में आपको दिखाऊंगा कि कंपनी ने कौन-कौन से इसमें कंपोनेंट्स यूज करें हैं और कौन-कौन सा मट्रियल यूज किया है वैसे हमारी DJ Maker कंपनी बैस से मट्रियल लगाने लगाती है और अपने कस्टमर्स के लिए यह देह रखती है कि आपको बैस्ट जरूर देखे क्योंकि इसके बाद हम टेस्टिंग भी करेंगे और उसके बाद हम प्राइस की बात करेंगे तो हमारा सेट बिल्कुल तइयार है कुलने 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 तो दोस्तों यह मैंने ओपन कर दिया पूरा सेट और आप देख सकते हैं पिछे वाले पैनल से चालू करता हूं कूलिंङ फैन दिया गया है जो कि हमारे जो हैट सिंग होती है सोपर करता है जम्हारा एंप्लिफाइर करता है दो यह हैट सिंग जो हमारे मौसुट लगे हुए यह गरव होते हैं और हीट परड्यूस करते है तो यह जो फैन है ये आगे से पूरी हवा खीशते हुए और पीछे को निकालता है एर फिल्टर के लिए बेस्ट फैन लगाया है कंपनी ने उसके बाद बाद आती है ये जो इंपूट्स हैं ये बहुत ही अच्छी कंपनी के लगे हुए है और ये हमारे टर्मिनल्स लगे हुए है ये हमारा फ्यूज होल्डर है ये फ्यूज होल्डर है और ये ओवरलोड लगाया है कंपनी ने इसमें ओवरलोड लगाया है जो कि 12 एंपेर का है एक आती है यहां बात इसके दिल की जैसे कि आप दून्हों ट्रांसफार्मर देखी सकते हैं यह हमारा लाइनर है जिसे आउटपड कहते हैं और यह हमारा मैं ट्रांसपार्मर है जो ही की टॉरारी। यूज किया गया है प्यूर कोपर में हैं दोनों ट्रांसवार्मर और 4 इंज का ट्रांसवार्मर है जो की आउटपुट का है बेसिकली जो इतने वोटेज के जो सेट होते हैं और कंपनियों के वह चार इंज नहीं लगाते हैं आप देख सकते हैं कि जो इसमें कंपनी ने यूज किया है वह बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्लस बहुत ही हैवी ट्रांसवार्मर इसमें आउट्पुट में दिया है जिससे आपको पर्फोर्मेंस और बेटर मिले और अच्छी मिले कंपनी ने 1166 का याना की 1600 वर्ट का चुट ट्रांसवार्मर है वो दिया है और इसमें जो मोस्वेट दिये गए हैं वह 20 मोस्वेट आं 10 और 10 का जो पेयर है बाहन सो और to 4040 सकते की यह माते हैं we care जिसमें connection आगे दिये होए है जो tel Bys helmets के लिए रिगे कामाते हैं आप के इसके имеет आता है यह condenser board जो की capacitor board जिसे हम बोलते हैं इसमें कंपनी ने पंदरह हजार 63 मतलब की पंदरह हजार 15,000 MFD 63 वोल्ट के चार condenser जो की चार capacitors लगाए हैं जो की अपनी रेंज के ही बहुत अच्छे capacitors हैं जुनजल कंपनी के लगाए हैं best components use करने का महत होता है कि आपको जो इसकी जो output मिलेगी वो बहुती परफॉर्मस बहुती बैस्ट मिलेगी उसके बाद आता है driver unit driver sorry driver unit बोला मैंने driver board आता है driver board आपको मिलेगा इस amplifier में बहुती best quality जो कि 2000 और 3000 वाट में यूज किया जाता है वह वाला ड्राइवर बोर्ड लगा है इसमें उसके बाद आता है LED बोर्ड LED बोर्ड में भी IC दी गई है जिससे वह fluctuation को पूरा matter कर सके और पूरा control कर सके बात आई अब इसकी पूरे आपको बताया है और अब बारी है इसकी टेस्टिंग की तो मैंने दो टॉप मैंने दो टॉप रेडी किये हैं जो की हमारे एक टॉप में 500 500 वाट के स्पिकर है और 80 वाट के है यानि एक टॉप 1080 वाट का हुआ और दो टॉप हुए हमारे 260 वाट के तो वह हम कॉमन और दो ओम पर चलाएंगे और आप लोगों को मैं टेस्टिंग दिखाऊंगा इकुलाइजर इन करके भी एकुलाइजर आउट करके भी तो टेस्टिंग के द की दिखाऊंगा अले दो चलते हैं अलाद चलते हैं तेस्टिंग की तरह है तो दोस्तों चैसे मैं आपनी आपको घ्राइजर चक्रामगा मैं यसे दो मिल आपका हाई है 500 वोट का एक स्पीकर लगाया है और 80 वोट की होती है वह मैंने इसमें लगाई यह तो एक टॉप होता है 1080 वोट का और दूसर टॉप होता है 1080 वोट का दोनों मिलाके हुए 2160 वोट अब मैं आपको और बात बता देता हूं जो कि लोग बहुत स्पीकर यह 8 यह हमारा एक आट ओम्स और यह आठ ओम्स का है तो हम अगर इसमें पहले कनेक्शन करते हैं तो यह हमारा होता है चार ओम्स मतलब हमारा एक टॉप हो गया चार ओम्स का और दूसरा टॉप भी हमारा चार ओम्स का हो गया अगर हम उन दोनों को पैलल कनेक्शन कर देते हैं मतलब कि उन दोनों के तार आपस में जोड़ देते हैं तो वह हमारा ओम्स हाफ हो जाएगा तो अगर हम दो टॉपों फिर फिरों करते हैं तो बैसिकली चार स्विकर घो होता है तो मैं यह यूर जो है दो तो जैसे कि मैंने अब को पता है कि दोनों वाय यहां के तो बैसे हमारा होता है ऑं तो मैं ने आपको इन दोनों टॉप की वायर जो मैंने लगाई है एक चीज और मैं कहना चाहूंगा अपने भाईयों को सबको जो हमारे व्यूवर्स देख रहे हैं इसको कि आप कपी भी अगर इन टर्मिनल्स में वायर लगाते हैं तो आप हमेशा सेट आफ करके लगाएं यह मतलब चेसी होती है जो कि जो इसकी हम इसे आप चेसी बोल लो या इसके जो फ्रेम बोल लो जो भी बोल लो यह जो होती है यह ग्राउंड होता है पूरा यह पूरा ग्राउंड होता है अगर हमारा जो यह लाल वाला तार है जो गरम वाला तार है अगर बाई चांस हमारे एम्पल अब लिए में भी कुछ हो सकता है, तो आप सेट ओफ करके ही वायर लगाए और देखें कि प्रोपर्ली आपकी वायर लगी है, उसके बाद ही सेट ऑन करें, अब हमारे टॉप बिल्कुल रीडी है, चैकिंग के लिए, तो हम टेस्टिंग करते हैं, मैं आपको दो कानों पर ट पावर और फॉल्ट कि लाइट बंद तभी होगी तब इस एम्पलिफायर में कोई नहीं होगा फोल्ट नहीं होगा एंप उन है तो इसका मतलब यह आपकी ओन कंडिशन में है अभी एम्पलिफायर और आपका वर्क करने के लिए बिल्कुल रेडी है यह हमारा में में प्रिकर की वायर लगाई है तो आप चालो करते हैं सॉंग आप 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 हुआ हुआ के लगए करें के लिए न क आप आपका हुआ झाल झाल दोस्तों आपने टेस्टिंग देखी टेस्टिंग आपको कैसी लगी कमेंट में रखएंगे आपको यह कैसा लगा दीजे में कंपनी आप से वादा भी करती है और प्लस अ प्लस आपको बहतरीट स्वादा चीज बैससे बैस से देने का वादा करती है तो यह जाइड वोट्र कंपने ने लिखके दिया है वो 1600 वोट ना होकर 2000 वोट का एम्प्लिफायर है जो कि इसकी आउटपूट एक्ट्र दो हजार है तो आप लोग इस पर एक डिवल बेस पर चला सकते हैं मैंने खुद अपने यहां टेस्टिंग करी है और कहीं डीजे वालों को भी लॉंच करने से पहले यह एंप्लिफायर दिया है जो कि उन लोगों ने इसका रिस्पॉंस बताया कि बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस है जैसे कि हमारा पिछले कुछ दिनों में 1000 वोट का एम्प्लिफायर जो कि डीजे में कर कंपनी का बहुत ही ज्यादा अच्छे डिमांड में आया है औ अच्छे डिस्पॉंस में लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉंस भी दिया है उसमें कि बहुत अच्छा है तो आप लोग मैं चाहता हूं कि इसे भी ऐसा ही प्यार दे और इस अप्लिफायर को एक बार टेस्टिंग जरूर करें आप अपने डीजे में एक नया गैजट जरूर इंक्लूड करें एक नया जो की बच्चा हमारे जैसे गैजट होते हैं हम एम्प्लिफायर को भी इसी तरह से देखते हैं कि जो हमारा एक लाइक बेवी मतलब एक बच्चा है हमारा जो हमारा प्रोडक्ट होता है वह आप लोग अपनाएं और यह लोग इसे अपने दीजे में शामिल करें बात आती है अब इसके प्राइज की तो यह जो इस एम्प्लिफायर है जिसका एक्चुल आउटपुट दो हजार वोट है और सोला सो वोट कंपनी ने क्लेम किया है यह आपके लिए है उननीस हजार पांसो रुपे में मात उननीस हजार पांसो मिलेगा एक सब्सक्राइब बहुत अच्छी आपके पास चीज है कि जो दो हजार वोट बाइसों वोट तक जो आप एम्प्लिफायर का जो यूज करना चाहते हैं वह आप इससे ले सकते हैं तो यह आपको उननेस हजार पांसो रुपे में मतलब की 9500 रुपीज में आपको इसको बिलिंग के साथ लेना चाहते हैं तो अठारा परसें हमारा जो जो जीएस्टी है वह इसमें आपको अलग से पे करना होगा मतलब की उननेस हजार पांसो प्लस जीएस्टी इसका जो एमांट है तो आप लोग आए हमारी शॉप पे खुट टेस्ट करें और देखें कि किस तरह का हमारे पास एमप्लिफायर मेग खोते हैं हमारी कंपनी 800 वोट इसकी दो साल की वरंटी कंपनी आपको देती है अगर आपके एमप्लिफायर में चांप आपको कंपनी न्या आपको कोई वारंटी नहीं आती है तो आप लोग आए और परचेस करें आज के लिए इतना ही इस वीडियो में आपके लिए लाया हूं डीजे में कंपनी नहीं निकालने वाली है तो मैं अग면 को यह कोंगी अगर कोई आप याप से कुछ जाने लानें में कुछ कहा है और आप लोग अब यार देते रहे धन्यवाद शुक्रिया तो गाइस कैसा लगा आपको एंप्लिफायर नीचे कॉम्मेंट में जरूर बताए और नेक्स वीडियो आपको कौन सी चाहिए उस पर भी कॉमेंट करें हमें बताए कि कौन सी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हम जल से जल वीडि कि इस दें सर ने बताया है तो वीडियो आपको करी हो तो वह भी आप देख सकते हैं दुबारा और काफी कम रेट पर आपको यह एंप्लिफायर मिलने वाला है तो चलो वीडियो को एंड करते हैं मिलते आपको एक नई वीडियो के साथ अगर आपने इस्टाग्राम पर बाइ फ्रेंट